गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ सभी बहुत अच्छे होंगे। So today is twenty first of May twenty twenty two और डे है सैटरडे। तो चलिए कुछ क्वेश्चन लेते हैं रीजनिंग के। काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। तीन क्वेश्चन जो वो आज हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं और तीनों ही क्वेश्चन जो वो बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है, बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ज़्यादा विलंब ना करते हुए। फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। Thirty gram of sugar was mixed in one eighty M L of water in a vessel A. ठीक है, तो ये बोल रहा है कि आ, एक वेसल जो वो ए है उसमें जो वो थर्टी ग्राम जो वो क्या डाल दी है, शुगर डाल दी। ठीक है, थर्टी ग्राम जो वो शुगर डाल दी। वाटर कितना था उसमें, वन एटी एम एल जो वो उसमें वाटर था पहले से ही। ठीक है, वैसे जो वो उसने बोला कि forty gram sugar was mixed in two eighty M L of water. तो एक और जो वो वेसल है बी, उसमें जो वो उसने उसमें जो वो two eighty M L of water है और फोर्टी ग्राम शुगर है। ठीक है जी, आगे इसने बोला कि twenty gram of sugar was mixed in hundred M L of water in vessel C. तो ये बोल रहा है कि हंड्रेड ग्राम एम जो वेसल सी है वो जो वो हंड्रेड एम एल का है और उसमें जो वो कितनी शुगर डाल दी, बीस ग्राम शुगर डाल दी। इसको आप ऐसे समझिए, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है कि जैसे गिलास समझिए, एक जैसे शीशे का गिलास है, तीन गिलास है। ठीक है, अब देखिए जितना ज़्यादा जो वो पानी होगा, ठीक है, मान लो पानी ज़्यादा है, आ, उसमें जो वो चीनी भी ज़्यादा डालना पड़ेगी तभी तो शुगर जो वो अच्छे से होगी। जैसे चाय होती है, ज़्यादा चाय होती है, ज़्यादा पानी डालना पड़ता है, ज़्यादा दूध डालना पड़ता है, तो ज़्यादा चीनी डालनी पड़ती है। ठीक है, लेकिन अगर कम ही जो वो हमारे पास पानी होगा तो उसमें कम ही चीनी डालेंगे, अगर ज़्यादा चीनी डाल देंगे तो ज़्यादा शुगर हो जाएगी, ज़्यादा चीनी हो जाएगी उसमें। ठीक है, तो कुछ इस टाइप का क्वेश्चन है, आपको निकालना है यहाँ पे कि the solution in vessel B is sweeter than that of C, sweeter than that of A and sweet as that in C and less sweet that in C. मतलब कि बी से कंपेयर करते हुए आपको सबको कंपेयर करना है। ठीक है, तो चलिए एक छोटी सी डायग्राम जैसे बनाते हैं कि इसने जो वो क्या क्या है यहाँ पे दिया हुआ है। सबसे पहले इसने बोला कि one eighty M L of water है, तो यहाँ पे बना दिया मैंने छोटा सा तीन वेसल। ठीक है, एक वेसल ए होगा, एक वेसल बी होगा, ए लिख दिया मैंने ए, ए लिख दिया मैंने बी, ए लिख दिया मैंने सी। ठीक है, इसमें डालेंगे कितना, इसमें डालेंगे थर्टी ग्राम शुगर और दूसरे में डालेंगे फोर्टी ग्राम शुगर। ठीक है, और तीसरे में डालें जी लिख दिया मैंने ग्राम। ठीक है, और सी में डालेंगे कितना, बीस ग्राम ऑफ शुगर। और एम एल कितने कितने का है, वन एट्टी का है। तो यहाँ पे मैंने कुछ और कलर से मैं लिखता हूँ, रेड से लिख देता हूँ। वन एट्टी एम एल जो वो यहाँ पे इसमें है, वाटर की बात हो रही है। और इसमें जो वो टू एट्टी एम एल है, दूसरे में टू एटी एम एल है और तीसरे में है, कहाँ चला गया, हंड्रेड एम एल, ठीक है, हंड्रेड एम एल जो वो इसमें है। अगर हम इनको कंपेयर करें, देखिए मतलब कि शुगर को जो पानी के साथ कंपेयर करना है कि पानी कितना है शुगर कितना है, ठीक है, तो सबको एक साथ कंपेयर करना है लास्ट में। फिर जो वो यहाँ पे देखिए थर्टी और वन एटी, तो कंपेयर करूँगा तो थर्टी अपॉन वन एटी ऐसे लिख दूंगा। कंपेयर करने का मतलब यही है, जीरो से जीरो कैंसिल हो गई तो थ्री एट से एटीन से कट जाता है, एटीन के थ्री के टेबल में एटीन आता है तो थ्री सिक्स जा होता है, मतलब कि थ्री वन जा थ्री, थ्री सिक्स जा एटीन, वन सिक्स, ठीक है, तो वन सिक्स आ चुका है, मतलब कि सिक्स में से वन, ठीक है, मतलब कि अगर मैं उसके जो सिक्स इक्वल पार्ट कर दूँ तो उसमें से एक पार्ट में जो वो चीनी है, ऐसे आप इसको समझ सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो परसेंटेज में निकालना पड़ेगा, इसको हर एक को परसेंटेज में निकालना पड़ेगा, तो मल्टीप्लाई हंड्रेड कर देंगे। जब भी हम किसी फ्रैक्शन को परसेंटेज में निकालते हैं तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो हंड्रेड अपॉन सिक्स, तो हंड्रेड अपॉन सिक्स जो वो हमारे पास आ जाएगा सिक्सटीन परसेंट के आसपास, ठीक है। तो हंड्रेड अपॉन सिक्स, ठीक है, सिक्सटीन पॉइंट कुछ आ जाएगा समथिंग, तो फ्रैक्शन में लिखते हैं sixteen and two over three आ जाएगा, मतलब आप इसको अप्रोक्सीमेट सिक्सटीन परसेंट के आसपास इसको रख सकते हैं, ठीक है। मतलब कि पहले में जब वो कितनी चीनी है, सिक्सटीन परसेंट जो वो चीनी है, ठीक है, इसको आप याद रखिए क्योंकि मैं इसको इरेज कर रहा हूँ। सिक्सटीन परसेंट जो वो पहले में चीनी है, two point two upon three को जो वो आप भूल जाइए, ऐसे जो वो एग्जैक्ट जो वो याद रखने की जरूरत नहीं है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस जो उनके बीच में आने वाला है। देखिए सिक्सटीन परसेंट ये आपने याद रख लिया। नेक्स्ट, अच्छा मैं इसको जो वो इरेज कर देता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ मैं, क्योंकि नीचे वाला मिट जाएगा तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी, इसको फिर से लिखना पड़ेगा। तो इसको मैंने इरेज कर दिया। अब देखिए अब दूसरे वाला था यहाँ पे फोर्टी और टू एटी, ठीक है, तो फोर्टी अपॉन टू एटी, ठीक है, तो जीरो से जीरो कैंसिल, फोर से सेवन ट्वेंटी एट कट जाता है, फोर सेवन होता है वन अपॉन सेवन। अगर हम वन अपॉन सेवन को भी जो वो फ्रैक्शन में चेंज करें तो ये जो वो फोर्टीन, फोर्टीन के आसपास आ जाएगा, fourteen and two over seven आ जाएगा, ठीक है। तो फोर्टी परसेंट, फोर्टीन परसेंट जो वो आप इसको याद रखिए। फिर नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट जो वो कितना आ रहा है, ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड आ रहा है, इसको यहाँ पे काट ले, काट लेते हैं, ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड ब्लैक से ट्वेंटी अपॉन, और ब्लैक नहीं आ रहा है ये तो वाइट, चलिए यहाँ पे पिंक ले लेते हैं, ट्वेंटी अपॉन, अच्छा यहाँ पे सॉरी ये मैंने इरेजर जो वो ऑन किया था, तो यहाँ पे ट्वेंटी था, ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड था, ट्वेंटी फाइव जो होता है हंड्रेड, तो वन अपॉन फाइव आ गया, ठीक है। वन अपॉन फाइव का सीधा सा मतलब होता है ट्वेंटी परसेंट, क्योंकि तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो हंड्रेड अपॉन फाइव हो जाएगा। तो देखिए हमारा क्या क्या आंसर आ चुका है। जब हम हमने ए वेसल को जो वो देखा ध्यान से देखिए, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। ए वेसल में जो कितना आया था यहाँ पे सिक्सटीन परसेंट समथिंग आया था कुछ, ठीक है। और बी वेसल में आया था हमारे पास फोर्टीन परसेंट, ठीक है, फोर्टीन परसेंट अप्रोक्सीमेट ले रहा हूँ मैं यहाँ पे। और सी वेसल में जो वो एग्जैक्ट पूरा आया था ट्वेंटी परसेंट, ठीक है, ट्वेंटी परसेंट। अब इसने पूछा देखिए फर्स्ट देखिए ए हमें पता चला कि बी में जो वो चीनी इतनी है फोर्टी परसेंट चीनी है, ए में जो वो सिक्सटीन परसेंट चीनी है, सी में जो वो ट्वेंटी परसेंट चीनी है, ठीक है। ए ऑप्शन देखिए sweeter than that of C, B के बारे में पूछा है तो बी जो वो ए बोल रहा है कि स्वीटर देन सी से जो वो ज़्यादा स्वीट है, नहीं ज़्यादा तो नहीं है क्योंकि बी का ज़्यादा होना चाहिए, बी का जो वो सी से कम है, इसका मतलब है ये जो वो कम स्वीट है, कम मीठा है मतलब, ठीक है। तो ये तो गलत बात हो गई। नेक्स्ट देखिए sweeter than that of A, ये बोल रहा है कि इससे भी स्वीटर नहीं, ए भी इससे भी कम है, मतलब दोनों से कम ही है ए और सी से, तो ए भी बात गलत होगी, ठीक है। As sweet as that in C, as sweet मतलब सी और बी जो वो दोनों सेम है, ऐसा हो रहा है, sweet as that of C, जितना सी है जितना ही उतना ही बी होगा, नहीं ऐसा भी नहीं है, सभी जो वो अलग अलग है, सी और बी अलग अलग है, एक ट्वेंटी परसेंट में एक ट्वेंटी परसेंट चीनी है, एक फोर्टी परसेंट जो वो एक में चीनी है, ठीक है। और आगे लिखा है less sweet that in C, मतलब कि सी से जो वो कम स्वीट है, ये बात बिल्कुल सही है, सी से जो वो ये कम स्वीट है। तो कि कितना अच्छा क्वेश्चन है, D will be the right answer. Next question पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है in aid of charity even sorry even नहीं every student in a class contributes as many rupees as the number of student as that in class with the additional contribution of rupees 2 by one student only, the total collection is 4 4 uh, 3, then how many student are there in class? ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन मुझे लगा जब मैंने इसको देखा, जब मैं यहाँ पे, अ, इसको जो वो यहाँ पे देख रहा था, तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। देखिए इसने बोला कि एक charity, aid of charity every student ने जो वो वहाँ पे कंट्रीब्यूट किया, कितना कंट्रीब्यूट किया। अब इसने देखिए कितना इंटरेस्टिंग बोला है कि जितने बच्चे हैं उतना ही उन्होंने कंट्रीब्यूट किया। इसका सीधा सा मतलब ये है कि जैसे 10 स्टूडेंट है तो 10 रुपये जो वो हर एक ने कंट्रीब्यूट किया, ठीक है। अगर 20 स्टूडेंट है तो हर एक स्टूडेंट ने 20 रुपये कंट्रीब्यूट किए, 20 रुपये दिए, ठीक है। तो ये जो वो ऐसा क्वेश्चन है। इसने बोला कि टोटल जो वो, अच्छा एक और बात लिखी है कि एक बच्चे ने the additional contribution of 2 rupees by one student only, मतलब एक स्टूडेंट ने जो वो जैसे मान लो 10 स्टूडेंट थे, बाकी सभी ने तो 10-10 रुपए दिए, लेकिन एक ऐसा था जिसने जो वो 2 रुपये ज़्यादा दे दिए, मतलब उसने 12 दिए होंगे, ठीक है। तो एक क्वेश्चन है और इसने बोला है कि टोटल कलेक्शन जो वो 443 हुई है, then how many student are there in class. तो देखिए सबसे पहले तो अगर स्टूडेंट, अगर टोटल कलेक्शन जो 443 थी तो आ, क्योंकि हमारा क्योंकि एक ने जो वो दो रुपये ज़्यादा दिए होंगे, तो एक अगर दो रुपये ज़्यादा नहीं देता तो हमारे पास कुल एक्सेल होती फोर फोर वन की, माइनस कर दिया मैंने दो, और फोर फोर वन आपको पता है कि किसका स्क्वायर है, ट्वेंटी वन का स्क्वायर है। आपको कम से कम थर्टी तक जो वो स्क्वायर लर्न होने चाहिए। मैंने पिछले भी किसी पार्ट में जब आपको बोला था तो थर्टी तक स्क्वायर कम से कम लर्न होने चाहिए। तो ये ट्वेंटी, देखिए यहाँ से एकदम से पता लग गया कि ट्वेंटी वन का स्क्वायर है, सीधा आंसर ट्वेंटी वन, आगे सॉल्व भी नहीं करना है, ठीक है। तो अब मान लो कि एक्स स्टूडेंट है और एक्स रुपए उसने दिए, तो एक्स मल्टीप्लाई बाय एक्स कितने के बराबर हो जाएगा, फोर फोर वन के बराबर हो जाएगा। ऐसे सॉल्व करते हैं इसको। एक्स स्क्वायर जो वो कितने के बराबर हो जाएगा, फोर फोर वन के बराबर हो जाएगा, और एक्स की वैल्यू आ जाएगी प्लस माइनस में फोर फोर वन के ऊपर अंडरूट आ जाएगा। आपको पता है फिर जो वो फोर फोर वन किसका अंडरूट होता है, ट्वेंटी वन का होता है। तो कुछ इस तरह से इसको सॉल्व किया जा सकता था। ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था। लास्ट क्वेश्चन पर चलते हैं आज के। ये भी बहुत ही खतरनाक क्वेश्चन है, मतलब इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। आ, इतना टफ क्वेश्चन है जितना जो वो आपको यहाँ पे बहुत बड़ा क्वेश्चन लग रहा होगा, कठिन लग रहा होगा, बहुत परसेंटेज में तीन तीन जो वो यहाँ पे बार जो वो परसेंटेज लिखी है, हर एक का अलग अलग लिखा है, अलजेब्रा का, ज्योमेट्री का, अर्थमेटिक का, तो आपको बहुत ही देखने में टफ लग रहा है, लेकिन है बहुत ईजी। देखिए अनीता, फिर से लिखता हूँ, अनीता, अनीता's मैथमेटिक्स टेस्ट, अनीता ने मैथमेटिक्स का टेस्ट दिया, हैड सेवेंटी प्रॉब्लम, तो उसमें जो वो सेवेंटी प्रॉब्लम थी मतलब कि सत्तर क्वेश्चन थे, ठीक है। कैरिंग इक्वल मार्क्स, मतलब कि हर एक क्वेश्चन जो वो इक्वल मार्क्स का था, मतलब सत्तर क्वेश्चन थे तो सत्तर नंबर का था, सत्तर मार्क्स, सत्तर क्वेश्चन सत्तर मार्क्स, ठीक है जी। आगे इसने बोला कि ten arithmetics, thirty algebra and thirty geometry. अच्छा उसने लिए होंगे ऐसे, मतलब कि दस जो वो उसने अर्थमेटिक में लिए, थर्टी जो वो अलजेब्रा में लिए और थर्टी जो वो उसने ज्योमेट्री में लिए। और आगे लिखा है कि although she answer seventy percent of the arithmetics, forty percent of the algebra and sixty percent of the geometry, मतलब कि सेवेंटी परसेंट सबसे ज़्यादा जो उसने अर्थमेटिक वाले क्वेश्चन किए, उसके बाद जो उसने ज्योमेट्री के क्वेश्चन सॉल्व किए, और फोर्टी परसेंट जो उसने सबसे कम अलजेब्रा के उसने क्वेश्चन सॉल्व किए, प्रॉब्लम करेक्टली ठीक किए, मतलब ठीक, she did not pass the test, वो जो वो पास नहीं हो पाई, वो जो वो पास नहीं हो पाई, and sixty percent sorry pass नहीं हो पाई, the test cause she got less than sixty percent, क्योंकि उसको जो वो, क्योंकि पास जो वो सिक्सटी परसेंट से होना था। जैसे हम लोग जो वो बोलते हैं कि थर्टी थ्री नंबर आना चाहिए हंड्रेड में से, मतलब कि थर्टी थ्री परसेंट जो वो होने चाहिए, ठीक है। तो वैसे ही सिक्सटी परसेंट से पास होना था, लेकिन उसके कम आए। ये बोल रहा है कि the number of more question he would have answer correctly to earn a sixty percent passing marks. मैं एक बार फिर से जो क्वेश्चन को आपको समझा देता हूँ क्या क्वेश्चन है। इसने बोला है देखिए एक टेस्ट दिया, मतलब कि उसमें जो वो सत्तर क्वेश्चन थे और सत्तर ही नंबर का था वो, ठीक है। उसको जो वो सिक्सटी परसेंट जो वो लाने थे, लेकिन उसको सिक्सटी परसेंट से कम आए। आपको पूछा है कि कितने नंबर उसको और लाना पड़ेंगे, और सब कुछ यहाँ पे ये बना है कि उसने जो वो तीन यहाँ पे जो वो आइटम है, मतलब कि अर्थमेटिक सब्जेक्ट है, मतलब ऐसे समझ लो उस अल, अलजेब्रा ज्योमेट्री, ठीक है, तीनों के जो वो नंबर भी बताए हैं और कितने कितने परसेंट जो वो इसने लिए हैं वो भी बताए हैं।
ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। अब देखिए अगर हम सेवेंटी का जो वो अगर हम निकाल देते हैं सिक्सटी परसेंट की पास मार्क्स कितने से होगी वो, तो seventy multiply by sixty upon में हो जाएगा हंड्रेड। एक एक स्टेप में जब आपको मैं बताता हूँ, जीरो से जीरो कैंसिल, जीरो से जीरो, सेवन सिक्स होता है फोर्टी टू, मतलब कि उसको जो वो सेवेंटी में से फोर्टी टू जो वो कम से कम लेने थे। याद रखिए अब फोर्टी टू उसको लेने थे। अब हम टोटल करेंगे कि उसको कितने आए, ठीक है। अब देखिए उसने जो वो लिए, कहाँ चला गया, टेन को, टेन जो वो उसने अर्थमेटिक के सॉल्व किए, ठीक है। टेन जो वो उसने अर्थमेटिक के सॉल्व किए, अर्थमेटिक के मैं यहाँ पे परसेंटेज निकालूंगा, और अर्थमेटिक के जो उसने सेवेंटी परसेंट जो वो अर्थमेटिक में लिए, मतलब कि टेन का सेवेंटी परसेंट, टेन का सेवेंटी परसेंट जो वो कितना हो गया, अच्छा सॉरी अर्थमेटिक में सेवेंटी परसेंट नहीं लिए उसने, टेन क्वेश्चन जो वो अर्थमेटिक के थे, थर्टी अलजेब्रा के थे, थर्टी ज्योमेट्री के थे, कितने परसेंट लिए वो बताया। अगर टेन ही लिए लिए तो, तो इनको ही सीधा प्लस कर देंगे, ठीक है। तो ten multiply seventy upon hundred, हर एक में ऐसे ही करेंगे, जीरो जीरो हर एक में कट जाएगी तो सेवन बच जाएगा। सेवन जो वो सेवन क्वेश्चन जो उसने अर्थमेटिक से सॉल्व किए, ठीक है, अर्थमेटिक के बिल्कुल करेक्ट किए। अगर हम दूसरे का देखें तो दूसरे में जो वो अलजेब्रा में जो वो थर्टी क्वेश्चन थे, लेकिन उसने जो वो कितने किए, फोर्टी परसेंट जो वो सॉल्व किए। फोर थ्री जो होता है ट्वेल्व, तो इसका आ जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व क्वेश्चन जो उसने यहाँ वो यहाँ से जो वो सॉल्व किए, करेक्ट किए, ठीक है। और तीसरा जो वो थर्टी ज्योमेट्री के थे, सिक्सटी जो उसने सिक्स थ्री जो होता है एटीन, तो इसी को देखकर जो वो मैं इसको काट रहा हूँ क्योंकि जीरो हर एक में कट जाएगी परसेंटेज, सॉरी क्वेश्चन में जो वो यहाँ पे सॉल्व कर रहा हूँ। थ्री सिक्स होता है एटीन, तो इतने इतने नंबर लिए उसने, ठीक है। मतलब कि दस में से उसके जो वो अलजेब्रा के सेवन क्वेश्चन जो वो ठीक हुए, और अलजेब्रा के जो वो वहाँ पे थर्टी में से ट्वेल्व क्वेश्चन ठीक हुए, ठीक है। और लास्ट था ज्योमेट्री, ज्योमेट्री के जो वो यहाँ पे थर्टी में से एटीन क्वेश्चन उसके ठीक हुए। तो इन सब का अगर मैं टोटल कर दूँ तो ट्वेल्व और एट होता है थर्टी, थर्टी सेवन हो गया, ठीक है, थर्टी सेवन। अगर मैं बताऊँ कि थर्टी सेवन जो वो हमारा अनीता ने नंबर लिए, आ, कितने चाहिए थे, चाहिए थे फोर्टी टू, फोर्टी टू चाहिए थे। अगर मैं बोलूँ कि कितने नंबर जो उसको और चाहिए थे तो फाइव नंबर जब उसको और चाहिए थे, ठीक है, माइनस कर दो फाइव आ जाएगा, ठीक है, फाइव नंबर जो वो उसको और चाहिए थे। तो ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, B is the right answer. तो बताइए आपको वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। जैसे कि आपको पता है कि आपका जो एग्ज़ाम है यूपीएससी का वो जो वो पाँच जून को है, तो उसके लिए जो वो एडवांस में जो वो आप सभी को best of luck. Okay, thank you, take care, have a nice day.